बिल्ली का घर में बच्चे जनम देना शुबया अशुब नमस्कार जैसरी कृष्णा राधे राधे दोस्तों क्या आपने कभी सोचा है कि किसी का भी जनम किस कार्ण होता है आज हम चानेगे बिल्ली का घर में बच्चे जनम देना शुब होता है या अशुब दुस्तों दुनिया में बिल्ली यां लगबग हर जगह मौझूद है कुछ लोग बिल्लीओं को पालते भी है और कई जगह बिल्ली खुद चल कर आ जाती है दुस्तों आपकी चानकारी के लिए बता दें कि बिल्ली जिस घर में अपने बच्चों को चन्म देती है जिस जगह या जिस घर में बिल्ली के बच्चे पैदा होते हैं उनके घर में आने वाले सभी कारेया बहुत जल्द शिद हो जाते हैं और साथ ही अंधन की उस घर में कभी कमी नहीं रहती है वेसे तो बिल्ली एक पालतू जानवर के रूप में भी पाली जाती है यदि आपके घर में भी बिल्ली अपने बच्चों को जन्म दे रही है तो ये आपके लिए बहुत शूब है इसलिए आपके घर में यदि ऐसा हुआ है या होने वाला है तो आप बिल्कुल भी गभराय नहीं आप बिल्ली की देखवाल करें, उसके बच्चों की देखवाल करें, उसे खाने पीने के लिए कुछ सामान जरूर रखें, क्योंकि ये आपके घर में आने वाले शुब कारें के संकेत मने जाते हैं, यदि आपके घर में बिल्ली अपने बच्चों को जन देती है तो, इसके स साथ-साथ हमने ये भी जान लेते हैं कि सपने में बिल्ली देखना क्या संकेत देता है। सपने हर एक व्यक्ती को आते ही रहते हैं। तो आप उस सपने को अच्छे तरीके से याद कीजिए कि आपको किस परकार का सपना आया है आपने बिल्ली को किस परकार से अपने सपने में देखा है क्या वो सूर ही थी या कुछ खा रही थी या लड़ जगड रही थी दोस्तों बिल्ली कई परकार से सपने में आ सकती है य यदि आपको कुछ याद नहीं आ रहा है सिर्फ आपको ऐसे याद आ रहा है कि आपके सपने में बिल्ली आई थी यह आपको बिल्ली का सपना आया था और उसके बारे में कुछ अच्छे से याद नहीं आ रहा है तो आपको बता दे शास्त्रा अनुसार ऐसा सपना छोटी उपने सपने बिल्ली देखना दर्शाता है और जुब संकेथ माने जाता है उसके आपके लिए शुबस होगा के संकेत देते हैं और बहुत सी खुशियां भी उनके परिवार में आती है इसलिए ऐसा सपना आने के बाद इंसान को चिंता नहीं करने चाहिए और आने वाले जीवन का बर्पूर आनन उठाना चाहिए यदि आप सपने में काली बिली देखते हैं तो यह जानने कि यह आपक आ सकती है हो सकता है आपका मित्र ही कोई आपका शत्रू बन जाए आसपडोस में भी आपका कोई बुरा चाहने लगे एसे सपने एशुव संकेत देते हैं इसलिए एसा सपना आने के बाद आप थोड़े से सावधान जरूर हो जाए ताकि आपके दुश्मन आपका कभी फा मार देते हैं दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें यह एक शुब संकेत माना जाता है लेकिन यदि आप सपने में बिल्ली को मार रहे हैं तो यह एक शुब संकेत है एसा सपना आने के बाद आपके जीवन में आपके सत्रू का अहित चालूब हो जाएगा यदि आप के सत्रू आपको हानी पहुंचाना चाहेंगे तो उनका स्वयम ही बूरा होगा इसलिए एसा सपना यदि आपको आए तो आप गवराए ने डरें यह बहुत ही अच्छा संकेत माना जाता है यदि आपके घर में बिल्ली ने अपना इस्थान बना लिया है या रहने लगी है तो ये शुब होता है या एशुब दोस्तों कई जगाओं पर बिल्ली का रहना शुब माना जाता है और कई जगाओं पर है शुब किन्तों यदि आप बिल्ली को पालते हैं अपने घर में तो ये एक आम बात है किन्तों यदि कोई बिल्ली घर में जबरन आका रहने लगती या आप उससे रोजाना परेशान रहते हैं एसा होने पर जीवन अस्त वियस्त हो जाता है दोस्तों बिल्ली का बार-बार आपके घर में आना आपको परेशान करके चले जाना आपके आने वाले जीवन के लिए एक चेतावनी है जैसा कि अभी हम लोगों ने बात की घर की जो आम तोर पर तनाव भरा महोल आपके जीवन में पैदा कर जाता है यदि कोई बिल्ली आपके घर में अपना घर बना ले या बार बार आने लगे तो आप जान ले ये आशुप संकेत है क्योंकि एक इनसान आराम और शांती के लिए अपने घर पर रहता है उसकी इच्छा के व अपनी मर्जी से आपकी हक पर अपना हक जमाए तो ये एक गलत बात है बिल्ली का जबरन आपके घर में आना एशुप संकेत माना जाता है ये आपके आने वले जीवन में तनाव पून इस्थिती पेदा करती है आपको धन हानी जैसी समश्याओं का सामना करना पड़ सकता ह इसलिए बहतर होगा यदि कोई जबरन आपके घर में जानवर घुश जाए तो उसे आप निकाल दे यदि आप उसे पसंद नहीं करते हैं तो दोस्तों आज के इस वीडियो के मद्यम से आपने बिल्ली के बारे में बहुत सारी जानकारियां हासिल की है कि बिल्ली का आना घ वीडियो जरूर पसंद आया होगा अगर अच्छा लगा है तो इसे लाइक कीजिएगा शेर कीजिएगा इसके साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेला इकन अवस्य प्रेस कर देना ताकि कोई भी अपडेट आप से मिस्त ना हो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में वंदे मातरम जैस्री क्रिश्ना